अगर कोई पर्सन ऐसा है जिसके भाई एक से जाद है लेकिन मुझे यह कहना है कि उस्तारे नहीं उनमें से कोई एक मेरा दोस्त है यह सही है क्या गलत है क्यों गलत है तो बात की बात हो गया तो रूल टाइप हो गया दो डिटर्मिन एक साथ नहीं आएंगे उसका एक भाई है मेरा तो हो गया कि आवल बेटा जल्दी बता यह गलत क्यों है वो तो बात में करेंगे देखो पहला इस्टेप होता है जैसे हम जब ट्रीट्मिंट करते हैं क्वेश्टन सब्सक्राइब पहला इस्टेप ही होता है कि हम यह समझें कि यह है क्या पढ़के फिर यह देखें कि भाई यह गलत है और अगर गलत है तो क्यों गलत है और आप कैसे सही करें तुम सीधे आंसर पर पूछ जा रहे हो मैं पूछ रहा हूँ गलत हम क्यों माने इसको सही मान लो मुझे मीनिंग तो समझ में आ गया ना इसका क्या मतलब है तो हमने पढ़के तो समझ लिया क्या लिखा हुआ है उसका एक भाई मेरा दोस्त है यह तो सही है फिर इसमें गड़ बढ़ क्या है पर पढ़कर समझते हैं तो पता जलता है कि सही है यह गलत है पढ़कर तो हम इसको क्यों चैन्ज करें कि नहीं लग राचा है उन्हें में ठीक नहीं लग रहा है तो होता गया है तो ग्रूप एक डिटर्मिनेर्स होते हैं वह तुम लोगों का ध्यान रहा हो तो हमने पढ़ा था उनका फंक्शन क्या होता है इंटिफिकेशन ऑप डिटर्मिन करने के लिए लिए तो गया नफ होता है आइडिटिफिकेशन होई गया फिर दूसरे की जरुद नहीं रहती है एक तो यह बज़े है दूसरा देखो अगर हम किसी भी नाउन के साथ में हिज लिख रहे हैं इस हाउस हिस ऄाउस हिस लिखा गया देफिनिट हो थृषो हद में लगत देटते है तो तक यहाँ पर हमने ठेज लिखा है वह संगल जाता है कभी उसके जाता है इंडेफिनीट हो अज जब लिखा तो इंडेफिनीट कैसे और जब लिखा तो फिर डेफिनीट कैसे तो इस बज़े से एक दूसरे के साथ में गलत होते हैं इनका यूज नहीं करना चाहिए तो बोलने में भले अच्छा लग रहा हो लेकिन यह जो हमने ल करते हैं